दोस्तों JKSSB के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की सीरीज में एक बार फिर से आपका स्वागत करते हैं और आज की इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं वायरस पे क्वेश्चन। वायरस पे JKSSB का जो कंप्यूटर का पोर्शन है वायरस का, वायरस पे ज्यादातर मतलब क्वेश्चन आता ही आता है। क्वेश्चन ये अपने आप में ही एक बहुत और बहुत इंपॉर्टेंट और एक नेसेसरी टॉपिक है जो कहीं ना कहीं जिसमें से कहीं ना कहीं क्वेश्चंस आते हैं। तो बगैर किसी फर्दर डिले के चलिए आज की इस वीडियो को यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो देखो यहाँ पे आ, हम इससे पहले कुछ क्वेश्चंस हैं ये हम आ, बाद में करेंगे, या आप देख सकते हैं ये जो सिक्स जून को हुआ है कंप्यूटर के, ये हम दो जून वाले क्वेश्चंस ये हम बाद में करेंगे, लेकिन फिलहाल हम इस वीडियो में यहाँ से वायरसेस और एंटीवायरसेस पे एमसीक्यूज करने जा रहे हैं। सो यार सबसे पहला क्वेश्चन है आपका, what is a Trend Micro? What is a Trend Micro? तो ट्रेंड माइक्रो क्या है? ट्रेंड माइक्रो क्या है? तो ट्रेंड माइक्रो क्या है, यहां पे आप देखिए, क्या ये एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है, क्या ये जस्ट प्रोग्राम है, क्या ये वायरस प्रोग्राम है, या इनमें से कुछ भी नहीं है। देखो सबसे पहली बात तो ये कि ट्रेंड माइक्रो ये एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है। अब एंटीवायरस सॉफ्टवेयर की एक टाइप है, ठीक है। अब एंटीवायरस सॉफ्टवेयर्स में जाने से पहले आपको इस चीज की अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि भाई एंटीवायरस सॉफ्टवेयर्स कितने टाइप के होते हैं, क्या होते हैं एंटीवायरस, और उससे पहले आपको इस चीज की नॉलेज होनी चाहिए कि भाई आ, क्या होता है वायरस। वायरस पहले मैं आपको ब्रीफ में, शॉर्ट में आपको रिवाइज कराता हूँ, समझाता हूँ, सो that आपको इसका लेक्चर भी देखने की जरूरत ना पड़े। पूरा का पूरा वायरस का टॉपिक हम इसमें कवर करने की कोशिश करेंगे। देखो यार सबसे पहले अगर हम बात की जाए तो जो वायरस होता है ना, वायरस क्या है? वायरस एक मैलिशियस सॉफ्टवेयर होता है। क्या होता है? मैलिशियस मैलिशियस सॉफ्टवेयर होता है, ठीक है। वो क्या करता है? वो खुद को सेल्फ रेप्लिकेट करता है, सेल्फ रेप्लिकेट करता है, यानी कि यानी कि खुद की कॉपीज, सेल्फ कॉपीज क्रिएट करता है और उसके बाद उन कॉपीज को कंप्यूटर के किसी प्रोग्राम में खुद इंसर्ट कर देता है और उसको डैमेज कर देता है, ठीक है। तो उसमें एग्जीक्यूट हो जाता है, उसमें उसको डैमेज करने की कोशिश करता है, पूरा फैलता है, ठीक है। अब अगर हम बात करें टाइप्स ऑफ कंप्यूटर वायरसेस की, तो टाइप्स ऑफ टाइप्स क्या है, टाइप्स क्या है आपकी? तो सबसे पहली टाइप की अगर बात की जाए तो टाइप्स सबसे पहले टाइप के होते हैं, मैं यहां पे लिखूंगा टाइप्स ऑफ ऑफ वायरसेस। तो क्या क्या टाइप के होते हैं, जैसे सबसे पहला होता है आपका फाइल इन्फेक्टर, यानी कि जो फाइल को इन्फेक्ट करते हैं, ठीक है। फाइल इन्फेक्टर में आपकी कौन कौन सी टाइप होती है, जैसे वो क्या करते हैं, वो एग्जीक्यूटेबल फाइल्स को क्या करते हैं, they attach themselves to to executable files, ठीक है, एग्जीक्यूटेबल फाइल्स, ओके। वो एग्जीक्यूटेबल फाइल्स के साथ खुद को मतलब अटैच करते हैं, जैसे कि डॉट ई एक्स ई, ठीक है, जैसे कि डॉट ई एक्स ई आपका, और जैसे कि आपका डॉट कम, ठीक है, डॉट कम, ओके। तो उसके बाद ये फिर एक्टिवेट हो जाते हैं और उसके बाद ये इन्फेक्ट करते हैं। Then उसके बाद नेक्स्ट होता है आपका file infector boot sector, boot sector virus. उसके बाद होता है आपका सेकंड होता है आपका बूट सेक्टर वायरस। अब बूट सेक्टर वायरस क्या करता है, ये इन्फेक्ट करता है, मतलब ये एक्ट करता है एज मास्टर बूट। तो उसके बाद ये क्या करता है कि हार्ड डिस्क को, हार्ड डिस्क को इन्फेक्ट करता है, ठीक है, इन्फेक्ट करता है, it infects the hard disk of computer, okay, hard disk of computer को ये इन्फेक्ट करता है। उसके बाद अगर मैं बात करूं तो तीसरे टाइप का होता है आपका माइक्रो वायरस। अब माइक्रो वायरस का क्या काम होता है, ये माइक्रो वायरस क्या करता है कि ये छोटे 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 मतलब विद इन डॉक्यूमेंट्स, विद इन डॉक्यूमेंट्स क्या करता है, इन्फेक्ट करता है, मतलब प्रोग्राम छोटे छोटे मतलब प्रोग्राम्स के अंदर खुद को रेप्लिकेट करता है, ओके। उसके बाद अगर हम बात करें तो जैसे कि फॉर एग्जांपल हमारे इसमें हम क्या बोलेंगे कि डॉट ई एक्स ई, मतलब हमारे नॉट एग्जीक्यूटेबल फाइल, बट यहाँ पे सॉरी यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा लेट मी इरेज दिस, ठीक है, मैं ये भी इरेज कर रहा हूँ, ये आप नोट कर दीजिएगा। तो असल में क्या होता है कि ये क्या काम करता है यहाँ पे, ये किसमें माइक्रोसॉफ्ट वर्ड और एक्सेल को इन्फेक्ट करता है, इसको हम बोलते हैं micro virus, macro virus, not micro, it's macro, sorry माफ कीजिएगा, इट्स मैक्रो। ये मैक्रो जो है वो इन्फेक्ट करता है हमारे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की फाइल्स को, ठीक है। उसके बाद फोर्थ टाइप होती है आपकी पॉलीमॉर्फिक वायरस। उसके बाद होती है आपकी पॉलीमॉर्फिक और ये पॉलीमॉर्फिक वायरस जो होता है वो क्या करता है, वो हर बार हर बार अपने कोड को चेंज करता है, कोड को चेंज करते रहता है, ठीक है। और कोड को चेंज करते करते ताकि मतलब ताकि उसको वो खुद को डिटेक्ट ना होने दे, ठीक है, ताकि वो खुद को डिटेक्ट ना होने दे। एंटीवायरस से खुद को बचाने के लिए क्या करता है, ये सबसे बड़ा ये बहुत डेंजरस माना जाता है। एंटीवायरस से खुद को बचाने के लिए क्या करता है कि बार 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 क्या करता है, कोड को चेंज करता है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, पॉलीमॉर्फिक वायरस बोलते हैं। Then comes fifth number पे आपका मेटामॉर्फिक वायरस। मेटामॉर्फिक वायरस, तो मेटामॉर्फिक वायरस का क्या है कि ये रिप्रोग्राम करता है अपने आप को, मतलब हर बार जब उसको जरूरत पड़ती है, ठीक है, इसको मैं ऐसे लिखूंगा कि इट रिप्रोग्राम्स इटसेल्फ, ये रिप्रोग्राम करता है खुद को, ओके। तो ये खुद को रिप्रोग्राम करता है एवरी टाइम, ठीक है, एवरी टाइम। और वो क्या करते हैं कि फिर को जब ये हर, हर दोबारा से बार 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 रिप्रोग्राम, रिप्रोग्राम करता है खुद को, तो उसके बाद क्या होता है कि then what does it, तो ये डिटेक्ट करते हैं न्यू होस्ट पे, फिर ये इस तरह से इन्फेक्ट करते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है आपका, उसके बाद आता है आपका रेजिडेंट वायरस। रेजिडेंट वायरस का मतलब क्या होता है? रेजिडेंट वायरस क्या होता है कि ये खुद को इंस्टॉल कर देता है डायरेक्टली मेमोरी में, ओके। ये क्या कर देता है, खुद को इंस्टॉल कर देता है मेमोरी में, तो वहां से ही जो है फिर ये क्या करता है कि वो फिर ये इन्फेक्ट करने लगता है, ठीक है, <clears throat> ओके। अब मैं नेक्स्ट कुछ इंपॉर्टेंट चीजें आपको बताऊंगा, ठीक है। यहाँ पे कुछ और इंपॉर्टेंट चीजें जो है वो मैं आपको बताना चाहूंगा। ये अब ये कैसे इन्फेक्ट करते हैं, मैं इसको इरेज कर देता हूं, आप वीडियो को रिवाइंड करके आप देख देख मतलब ये नोट्स बना दीजिएगा। Let me just erase it. तो यहाँ पे मैं कुछ और इंपॉर्टेंट चीजें, जैसे कि ये खुद को अटैच, मतलब वायरस जो होता है, वायरस कैसे आता है कंप्यूटर्स के अंदर, कंप्यूटर्स को कैसे वायरसेस जो है इन्फेक्ट करते हैं, ठीक है।
Okay, so now let me write. अब ये खुद को मतलब कैसे कैसे ये इन्फेक्ट कैसे करते हैं कंप्यूटर्स को। सबसे पहली बात तो ये होता है यार कि ईमेल के थ्रू ये अटैच करते हैं खुद को, ठीक है, ईमेल के थ्रू अटैचमेंट, ईमेल अटैचमेंट्स के थ्रू। अब ईमेल अटैचमेंट में क्या होता है कि भाई उसमें ऐसे अनऑथराइज्ड लिंक्स होते हैं जिन पे आप क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद पूरा का पूरा सिस्टम आपका हैंग हो जाता है। आपको याद है ना कि आ, सबसे पहला जो वायरस है I love you का फेमस हुआ था, और वो भी आपके जो ईमेल है ईमेल के थ्रू बहुत ज्यादा वो हुआ था, ठीक है। उसके बाद दूसरा होता है इंटरनेट डाउनलोड के जरिए से, इससे भी वायरस आपके आ, आपके सिस्टम में घुस सकता है। उसके बाद आपका नेटवर्क शेयर के साथ के वजह से भी हो, हो सकता है, ठीक है। उस, उसके बाद है आपका रिमूवेबल मीडिया के थ्रू भी हो सकता है। रिमूवेबल मीडिया का मतलब क्या हुआ, जैसे कि आपकी सीडी आ गई, डीवीडी आ गई, आपका आपकी यूएसबी आ गई, आपका पेन ड्राइव आ गया, ठीक है। तो पेन ड्राइव, यूएसबी वगैरह इन सभी जो है वो इन सभी की वजह से आपका आपके फोन में, आपके सिस्टम में, आपके लैपटॉप में, आपके फोन में वायरस जा सकता है। तो अब इससे बचने के लिए क्या तरीका हो सकता है, तो तरीका क्या हो सकता है, तरीका हो सकता है आपका एंटीवायरस सॉफ्टवेयर, आपके आपके सिस्टम में एंटीवायरस सॉफ्टवेयर का होना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। आपके सिस्टम में एंटीवायरस सॉफ्टवेयर का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। आपके दूसरा क्या है कि आपको how to मतलब कैसे आपने सेव करना है, कैसे आपने बचना है वायरस से, वो मैं बता रहा हूं आपको। दूसरा, आपने रेगुलरली अपने सिस्टम को अपडेट करते रहना है, रेगुलरली अपडेट करते रहना है, ठीक है, उससे आप बच सकते हैं वायरस से, ठीक है। उसके बाद तीसरा, आप कैसा कर सकते हैं कि आप बैकअप कर सकते हैं, backup data, okay. Fourth number पे आप और क्या चीज कर सकते हैं, ठीक है, आप अवॉइड करेंगे, अवॉइड सेल्फ प्रैक्टिसेस जैसे कि डाउनलोडिंग वगैरह वगैरह। उसके अलावा और क्या चीज आप कर सकते हैं, जैसे हाँ बस ये कुछ चीजें हैं जिनसे आप आ, मतलब अपने सिस्टम को बचा सकते हैं आ, वायरस से। सो, अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं और इसी में मैं आपको टाइप्स ऑफ वायरसेस भी बता दूंगा, ठीक है। अब यार क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है what is the name of the virus that fool a user into downloading and executing them by pretending to be useful application. तो यहाँ पे बोल रहा है कि अभी मैंने आपको इस वायरस का नाम भी बता दिया और इनफैक्ट इसकी टाइप भी मैंने बता दी है, तो इसका नाम क्या होगा? तो यहाँ पे आप देखिए आपके ऑप्शंस में है आपका क्रैकर है, क्रैकर है, वॉर्म है, ट्रोजन है, की लॉगर है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ट्रोजन हॉर्स है, ट्रोजन हॉर्स। तो ट्रोजन हॉर्स क्या करता है, खुद को ये फूल करता है, किसको? ये एक मालवेयर है जो क्या करता है, आ, ये एक्ट करता है एज एज मतलब एज अ मतलब ये फूल करता है आपको, ये बेसिकली आपको ये act as original original and useful act करता है, लेकिन फिर आपके सिस्टम को उड़ा देता है, आपके सिस्टम को खराब कर देता है, ठीक है। तो ठीक है, रिमोट एक्सेस वगैरह इसकी वजह से क्रिएट हो जाता है, ओके। तो उसके बाद now the options keylogger, worm and cracker, what about these options? तो देखो यार यहाँ पे अगर हम बात करें तो let me just just change the colour of my pen. तो अगर हम बात करें अगर हम बात करें आपके uh, आपके की लॉगर की, ठीक है, की लॉगर को हम क्या बोलते हैं, ये एक सर्विलेंस सॉफ्टवेयर है, ठीक है, सर्विलेंस सॉफ्टवेयर है। ये चीजें आपको पता होनी चाहिए, तभी मैं आपको माइन्यूट माइन्यूट चीजों को जो है वो समझा रहा हूँ, ठीक है। तो सॉफ्टवेयर या फिर इसको हम क्या बोलेंगे, सर्विलेंस सॉफ्टवेयर या फिर हार्डवेयर जो क्या करता है, हार्डवेयर जो क्या करता है, which records key strokes made on keyboard. मतलब समझ आ गया आपको इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि जब भी आप अपने अपने जब भी आप अपने लैपटॉप पे, अपने पीसी पे जब भी आप कुछ भी टाइप करते हैं तो वहां पे की लॉगर का काम ही रहता है, ये सर्विलेंस करता है। ये क्या करता है कि ये नोट करता है उन सभी की स्ट्रोक्स को जो आप के लैपटॉप में, जो आपके पीसी में जो है वो एम्बेडेड होती हैं, उन सबको ये क्या करता है, उन सबको नोट करता है, ठीक है।
उसके बाद है आपका दूसरा, मैंने आपको बताया था ऑप्शन नंबर टू वॉर्म। वॉर्म क्या है, ठीक है, वॉर्म भी तो एक मैलिशियस सॉफ्टवेयर है, मैलिशियस सॉफ्टवेयर है जो खुद को क्या करता है, रेप्लिकेट करता है, अभी मैंने आपको बताया, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने आपको बताया I love you, ये क्या है, ये एक मैलिशियस सॉफ्टवेयर है जो मेल्स के जरिए से लगभग कोई 2000 लोगों तक ये मतलब सिस्टम्स तक वो फैल गया था, ठीक है। तो अब ये जो वॉर्म होता है, वॉर्म की वजह से क्या क्या चीजें जो है वो किन किन चीजों का इम्पैक्ट पड़ता है। सबसे पहले जो नेटवर्क होता है आपका, जो नेटवर्क होता है आपका इंटरनेट का, आपका जो प्रॉपर नेटवर्क होता है, उससे क्या होता है कि large amount of traffic create करा देता है, ठीक है, और उससे क्या होता है कि स्लो डाउन हो जाता है, ठीक है, स्लो डाउन हो जाता है आपका, या फिर आपके आपका नेटवर्क, या फिर आपका नेटवर्क ही क्रैश कर जाता है, ठीक है। तो ये इतना बड़ा खतरनाक होता है। उसके बाद ऑप्शन नंबर वन जो मैंने आपको क्रैकर बताया, तो क्रैकर क्या होता है, ये एक इंडिविजुअल होता है जो क्या करता है, ब्रेक करता है कंप्यूटर सिस्टम को, ठीक है। इसका मकसद क्या होता है कि मैलिशियस, मतलब मकसद होता है ये, इसको हम ऐसे ही बोल सकते हैं, क्रैकर को हम हैकर भी बोल सकते हैं। You can use the word cracker. Cracker और हैकर अगर आप कहोगे तो one is the same thing, मतलब क्रैकर और हैकर दोनों चीजें बिल्कुल सेम है, ठीक है। अच्छा, क्वेश्चन नंबर थ्री है, अभी मैंने आपको इस चीज के बारे में नहीं बताया कि सॉफ्टवेयर की हार्ड मतलब सॉफ्टवेयर की टाइप्स क्या होती है, सॉरी वायरस की टाइप्स क्या होते हैं। The virus that spreads in application software is called as option A boot virus, option B macro virus, option C file virus, option D antivirus. तो बताओ, वो वायरस जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के जरिए से स्प्रेड होता है उसको हम क्या बोलते हैं। यहाँ पे मैंने अभी क्या बताया था आपको, थोड़ी देर पहले मैंने आपको टाइप्स भी बताई थी, मैंने आपको अभी एक्सप्लेन किया था। तो इसको हम क्या बोलते हैं यहाँ पे, फाइल वायरस। उसको हम फाइल वायरस बोलते हैं जो इन एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के अंदर फैलता है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे इनकी एक्सप्लेनेशन दोबारा से फिर से आपको देता हूँ। देखो बूट बूट वायरस क्या होता है, इसको ये क्या करता है, ये स्टोरेज को, स्टोरेज के अंदर घुसता है और उसी में जो है वो ये करता है, ठीक है, प्रॉब्लम करता है, उसी को इन्फेक्ट करता है। उसके बाद मैक्रो वायरस मैंने आपको अभी क्या बताया, एक बार फिर आपको रिवाइज करा देता हूं। मैक्रो वायरस क्या करता है, ये आपके माइक्रोसॉफ्ट एमएस वर्ड को, आपके एमएस एक्सेल को इन्फेक्ट करता है, उनके डॉक्यूमेंट्स को, not software को, उनके डॉक्यूमेंट्स को।
उनको, उनके डॉक्यूमेंट्स को इन्फेक्ट करता है, ठीक है। और, और फिर जब वो डॉक्यूमेंट ओपन कर दिए जाते हैं तो फिर उनकी वजह से पूरे सिस्टम में वायरस घुस जाता है, ठीक है। उसके बाद मैंने जो अभी एक्सप्लेन किया आपका फाइल वायरस, तो फाइल वायरस ये खुद क्या करता है कि ये खुद को क्या करता है कि attaches itself to the executable files. Executable files का मतलब पता है दोस्तों क्या होता है? मतलब ये सॉफ्टवेयर्स होते हैं, डॉट ई एक्स ई इसकी एक्सटेंशन होती है, या फिर डॉट कॉम होती है। डॉट कॉम होती है आपकी ऐप, वेब की, और डॉट कॉम होता है एक्सटेंशन, डॉट ई एक्स ई होती है एक्सटेंशन आपकी फाइल की। ओके, उसके बाद फिर आपको भाई पता ही है कि एंटीवायरस क्या है, कि सॉफ्टवेयर डिजाइन टू, सबसे पहले इसका एंटीवायरस का क्या होता है कि इसका मतलब होता है कि डिटेक्ट करे, डिटेक्ट करे, ठीक है, प्रिवेंट करे, प्रिवेंट करे और रिमूव करे वायरस को, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे अगर मैं बात करूं दोस्तों, तो पहले मैं आपको एक बार, एक बार आपको एंटीवायरस की टाइप्स बताता हूं। So what are the types of antivirus, यहाँ पे मैं लिख देता हूं, यहाँ पे मैं लिख देता हूं, उससे पहले कि हम ये क्वेश्चन डिस्कस करें, लेकिन यहाँ पे मैं आपको एक बार बता देता हूँ types of antivirus in computers. Okay, तो एंटीवायरस की टाइप्स क्या क्या होती हैं, अभी मैंने जो है वो अभी आपको बताता हूँ। सबसे पहले होती है stand alone, stand alone AV, मैं एंटीवायरस शॉर्टकट में लिख रहा हूँ एवी, ओके, आप समझ जाना। अब इसमें आपकी एग्जांपल क्या है, जैसे कि स्टैंड अलोन में आपकी बहुत ही फेमस आपके सॉफ्टवेयर जैसे है एवास्ट है, एवास्ट है, एवीजी है, ये आपकी किसकी टाइप है, ये आपकी stand alone virus antivirus की है, ठीक है। उसके बाद आपका आ, दूसरे टाइप की होती है एंटीवायरस आपकी, उसको हम क्या बोलते हैं, नॉर्टन 360, ठीक है, 360 कैस्पर की, कैस्पर स्काई, ठीक है। मैं थोड़ा यहाँ पे बहुत गंदा लिख रहा हूँ, सॉरी फॉर दिस, थोड़ा छोटा छोटा लिखते हैं यार, ओके। तो कैस्पर स्काई, Kaspersky internet security, okay. उसके बाद तीसरे नंबर का जो सबसे, सबसे फेमस है M C A F R double E, M C F R double E total protection. ये भी आपकी टाइप क्या है, आपकी एंटीवायरस की टाइप है। उसके बाद होता है आपका तीसरा होता है एंड पॉइंट एंटीवायरस, मतलब एंड पॉइंट आपके जो सॉल्यूशन हो सकते हैं वो होते हैं, ठीक है। उसके बाद होता है आपका एक और होता है आपका, उसको हम बोलते हैं cloud based, sorry cloud based antivirus, okay. उसमें अगर हम देखें बात एग्जांपल तो पांडा वो पांडा क्लाउड है, एंटीवायरस है, वेब रूट है, ओके, सिक्योर एनीवेयर है। उसके बाद है आपका फिफ्थ नंबर पे, फिफ्थ नंबर पे आता है आपका open source antivirus. Open source antivirus, open source antivirus क्या होता है, जैसे for example C L A M clam A V, उसके अलावा इसको हम, इसकी एग्जांपल है मोन सिक्योर एंटीवायरस। तो ये है कुछ एग्जांपल एंटीवायरस की। और उसके अलावा अगर मैं बात करूं मोबाइल एंटीवायरस की, तो मोबाइल एंटीवायरस में आपको पता है कि एम सी एफ जो है वो काफी फेमस है, ठीक है। एवास्ट है mobile security, Avast mobile security, Norton mobile security, ये सारे जो है वो एंटीवायरसेस हैं आपके फो, फोन के लिए, ठीक है। उसके अलावा managed, okay okay this is more than sufficient. So now अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन आपका next, how does Lee Hard virus came into existence. तो जो ये ली हार्ड वायरस है ये कैसे एग्जिस्टेंस में आई? देखो यार, आपको अगर मैं बता दूं तो साल 2019 ये जो वायरस है ये एग्जिस्टेंस में आई। इसने क्या किया कि इसने सबसे पहले लिनक्स बेस्ड सर्वर्स को अटैक किया, टारगेट किया, ठीक है। मैं यहाँ पे मिटा देता हूँ, I am rubbing it here.
ओके, सो ये बोल रहा है कि बोलता भाई बताओ how does, कैसे लिहार्ड वायरस, ये जो वायरस की टाइप है एक और याद रखिएगा, ये कैसे एग्जिस्टेंस में आई। तो इस पे मैंने लिखा यहाँ पे, अब मैं आप, आपको बताता हूं, अब मैं आपको बताता हूं ली हार्ड वायरस को हम बोलते हैं लीलॉक, लीलॉक वायरस। ओके, लीलॉक वायरस, ठीक है, रैंसमवेयर, जिसने क्या काम किया, लिनक्स बेस्ड सिस्टम को, लिनक्स बेस्ड सिस्टम को क्या किया, सॉरी सॉरी सर्वर्स को, ठीक है, टारगेट किया। और उसके बाद जो है वो ये फिर फैलता गया, फैलता गया, फैलता गया। तो now the options are hardware, software, Friday, ठीक है, उसके बाद ये है आपका, तो ऑप्शन इनमें से कोई भी नहीं है, तो आपका ऑप्शन बी जो है वो hardware is the right answer, software. What kind of attempt is made by individuals to obtain confirmation, confidential information from any person by falsifying identity? देखो यार, यहाँ पे सीधा कॉमन सेंस क्वेश्चन है, ये कॉमन सेंस एमसीक्यू है। बोलता है कि कैसे अटेम्प्ट्स किए जाते हैं इंडिविजुअल्स के द्वारा कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन के लिए from a person by falsifying their identity. तो ऐसे, ऐसे में हम, ऐसे को हम क्या बोलते हैं, फिशिंग स्कैम बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, फिशिंग स्कैम बोलते हैं, मतलब फिशिंग, फिशिंग स्कैम्स, ठीक है। Computer Virus के बारे में तो आपको पता ही है, स्पाईवेयर, स्पाईवेयर के बारे में ये आपको पता ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। अच्छा, the first boot sector virus कौन सी है? तो बूट सेक्टर वायरस की पहली टाइप कौन सी है आपकी, ये हम इसको क्या बोलते हैं, ब्रेन को बोलते हैं, ठीक है, ब्रेन वायरस, इसको हम क्या बोलते हैं, ब्रेन वायरस बोलते हैं जिसको डिस्कवर किया गया था, डिस्कवर किया गया था 1986 में। ओके, इसने टारगेट किया था, किस चीज को टारगेट किया था बूट सेक्टर वायरस ने? फर्स्ट बूट सेक्टर वायरस ने IBM PC DOS। तो IBM PC DOS को इसने टारगेट किया था। तो ये है हमारा, क्या है हमारा ये, ये बूट सेक्टर वायरस है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। वैसे मैंने आपको सारी टाइप्स बता दी हैं। What is the name of the first computer virus? तो पहले कंप्यूटर वायरस का नाम क्या है? क्रीपर है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे याद करके जाइएगा। कभी-कभी यार ऐसे क्वेश्चंस डायरेक्टली भी पूछ दिए जाते हैं, ठीक है। तो ये थे हमारे वायरस के ऊपर कुछ एमसीक्यूज जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट थे और आ, मैंने जरूरी समझा कि आप तक इन एमसीक्यूज को लाया जाए और आपकी प्रॉब्लम को दूर किया जाए। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको पसंद आ गया होगा। आप इस वीडियो को पसंद करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, हमारे Telegram channel The Exam Counsellor को ज्वाइन करेंगे। इसी के साथ आज के लिए फिलहाल इतना ही है। खुदा हाफिज।